अब सांग रूपक अलंकार का उदाहरण लेके चलते हैं। देखिए पहला उदाहरण, मिथ्या बन गया जगत पट, माया भू जीवन का वर, इहे पर की कल्पित खाई बढ़ती है, बढ़ती गई निरंतर। ठीक है, तो यहाँ पर भी सीधी सी बात है, सांग रूपक अलंकार है। इसी तरह से बीती विभावरी जागरी, अंबर पनघट में डुबो रही, ताराघट उषा नागरी। इस पद में देखो अंबर में पनघट का, तारों में घट का, उषा में नागरी का समभेद रूप से आरोप किया है। यानी कि दोनों के बीच में देखो रूपी बैठते हैं दो शब्दों के बीच में, तो यहाँ रूपक है। लेकिन रूपक भी के साथ देखो सबसे बड़ी बात क्या है कि उपमेय के उपमेय का जब उपमेय के ऊपर जब उपमान का आरोप किया जाता है तो उपमान के सभी अंग सहित उसका आरोप किया जाता है। उषा नागरी अंबर पनघट में तारा घट डुबो रही। अब यहाँ पर भी देख लीजिए, यहाँ पर सांग रूपक अलंकार की दो उदाहरण हैं। ठीक है, अब इसी तरह से अपन आगे बात करें तो निरंग रूपक, दूसरा आता है निरंग रूपक। निरंग रूपक में देखो, निरंग रूपक में देखो जहां अवयवों अंगों से हीन उपमान का उपमेय में आरोप किया जाए। कहने का मतलब क्या हुआ कि जब उपमेय के ऊपर उपमान का आरोप तो किया जाता है लेकिन उपमान के सभी अंगों सहित नहीं किया जाता, वहां निरंग रूपक अलंकार होता है। नहीं मतलब बिना, रंग मतलब अंग, तो बिना अंगों के जब उपमेय के ऊपर उपमान का आरोप किया जाए, जब केवल उपमान का आरोप पर उपमेय पर किया जाए, अर्थात उपमेय को उपमान बनाया जाए पर उपमान के अंगों को उपमेय के साथ नहीं बतलाया जाए, वहां निरंग रूपक अलंकार होता है। जैसे उदाहरण के ऊपर बात करते हैं, हरिमुख मृदुल मयंक। ठीक है, हरिमुख मृदुल मयंक यानी हरि का जो मुख है वो मृदुल मयंक चंद्रमा के समान है और चंद्रमा रूपी मयंक है। कहने का मतलब उपमान का अंग यहाँ पर मौजूद नहीं है। चरण कमल मृदु मंजू तुम्हारे, ठीक है, मयंक है श्याम बिना कलंक का। ठीक है, यहाँ पर उपमान कोई अंग मौजूद नहीं है। वह स्वार्थवश को हो मोह की मदिरा कभी न पीते थे। अवधेश के बालक चारी सदा तुलसी मन मंदिर में बिहरे। तो इस तरह से निरंग रूपक अलंकार के पांच उदाहरण हैं। निरंग रूपक दोबारा मैं फिर बता देता हूँ, जहाँ उपमान के अंगों के अंगों से रहित जब उपमेय के ऊपर उपमान का आरोप किया जाए वहाँ होता है निरंग रूपक अलंकार।